साथियों, इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे भील प्रदेश के बारे में। ये जो हाईलाइटेड एरिया आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये है इमेजिन्ड भील प्रदेश। और इसको अगर आप गौर से देखेंगे तो ये किस किस स्टेट में फैला हुआ है, तो राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। तो इन सभी के जो बॉर्डर एरियाज़ हैं इनको मिला के एक भील प्रदेश बन रहा है, जो कि एक इमेजिन एरिया है। अब ये भील प्रदेश के बारे में अभी हम क्यों चर्चा कर रहे हैं, तो साथियों पिछले महीने की बात है, जुलाई 18 को बहुत सारे लोग राजस्थान के मानगढ़ मानगढ़ में इकट्ठे होते हैं और एक बार फिर से ये डिमांड रखते हैं कि Bhil state होना चाहिए। जिस तरीके से मध्य प्रदेश है, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश है, ठीक इसी तरीके से भील प्रदेश भी होना चाहिए। तो भील प्रदेश का जो एरिया अभी आपने देखा, ये बिल्कुल इंडिया के वेस्ट में आपको देखने को मिलेगा। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के जो एरियाज़ हैं, उन सभी बॉर्डरिंग एरियाज़ को मिला के एक भील प्रदेश की कल्पना की जा रही है। भील प्रदेश की साथियों जब हम बात करते हैं तो इसमें लगभग अगर मान लीजिए ये सफल हो जाता है, अगर ये कल्पना अगर रियलिटी में कन्वर्ट हो जाता है, तो इसमें 39 डिस्ट्रिक्ट्स होंगे। और ये 39 डिस्ट्रिक्ट जो है ये चार स्टेट्स में फैले हुए हैं। 16 डिस्ट्रिक्ट जो है ये गुजरात में है, 10 राजस्थान में है, 7 मध्य प्रदेश में और 6 महाराष्ट्र में। भील प्रदेश की जो मांग है साथियों नहीं, बिल्कुल नहीं है। पहली बार इसकी मांग जो थी आपको देखने को मिलता है 1913 के बाद में, आफ्टर मानगढ़ मैसेकर। तो इस चैप्टर के लास्ट में हम देखेंगे ये मानगढ़ मैसेकर था क्या, जिसके इमीडिएट बाद फिर उस समय के भील सोशल रिफॉर्मर गोविंद गुरु थे, इन्होंने डिमांड करना चालू किया कि एक भील प्रदेश जो है ये होना चाहिए। कहने का मतलब है भील प्रदेश की जो डिमांड है बिल्कुल नई नहीं है, ये प्री इंडिपेंडेंस का कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिलेगा। अब थोड़ा सा हम समझते हैं कि ये भील लोग है कौन। तो सबसे पहले अगर हम देखें इस शब्द को, तो ये शब्द भीलू शब्द से निकला है और इसका मतलब होता है बाओ इन द्रविडियन लैंग्वेज। ये महाराष्ट्र नहीं है, ये महाभारत है। तो साथियों महाभारत और रामायण यहाँ पे भी मेंशन है भील कम्युनिटी के बारे में, ठीक है, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से हमें क्या पता चलता है कि ये जो कम्युनिटी है काफ़ी एंशंट है। रामायण और महाभारत जैसे एपिक्स में अगर इनका मेंशन है, that means कि इनकी जो प्रेजेंस है बहुत पुराना है। इनफैक्ट अगर हम देखें तो इनको हम प्री आर्यन रेस भी कहते हैं, प्री आर्यन रेस। तो इसका मतलब इनका जो ओरिजिन है रामायण और महाभारत से भी काफ़ी ओल्ड आपको देखने को मिलता है। लोकेशन कहाँ पे? वेस्ट इंडिया में पाए जाते हैं। गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, एमपी और छत्तीसगढ़ जैसे एरियाज़ में इनको ट्राइबल कम्युनिटी कंसिडर किया जाता है। अब भील्स के बारे में हमें एक और बात ये पता होनी चाहिए कि इंडिया में जितने भी ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, इन सभी में से ज़्यादा जो नंबर है वो किसका है? वो भील कम्युनिटी का ही है। और टोटल इंडिया में जितने भी ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं उसका 38% जो है ये भील कम्युनिटी ही है। और इसमें से भी अगर हम देखें तो अगर राजस्थान के टोटल पॉपुलेशन को देखें तो राजस्थान के टोटल पॉपुलेशन का 14% जो पॉपुलेशन है वो भील कम्युनिटी की ही है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक ठीक ठाक पॉपुलेशन आपको भील कम्युनिटी का देखने को मिलता है। अब सवाल ये है कि यहाँ पे सेपरेट स्टेट की डिमांड क्यों की जा रही है।
तो देखो, भील कम्युनिटी को लोगों का कहना है कि क्योंकि हमारी एग्जिस्टेंस बहुत सालों से है तो बहुत लंबे समय तक जिन एरियाज़ की हम बात कर रहे हैं, जिनको हम इकट्ठा करके जोड़ के Bhil state बनाएंगे, ये किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे एक ही यूनिट हुआ करता था। तो एक तो ये पॉइंट, ये हिस्टोरिकल पॉइंट रख रहे हैं। दूसरा ये कह रहे हैं कि आज के समय में जितने भी ये गवर्नमेंट स्कीम जो निकल के आती है, इसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाता हमारे एरिया में। कहने का मतलब है कि जितने भी गवर्नमेंट स्कीम आते हैं, इनका बेनिफिट इन लोगों को मिल ही नहीं पाता। तो ये कह रहे हैं कि अगर हमारा खुद का स्टेट हो, हमारे खुद के रिप्रेजेंटेटिव अगर होंगे, तो इन पॉलिसीज़ को प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट किया जाएगा। और फिर ये भी कह रहे हैं कि जो हमारा कल्चर है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पुराना है और ये बहुत ज़्यादा डिफरेंट है हिंदुइज्म से, तो इसलिए क्योंकि हमारी अलग आइडेंटिटी है, बहुत एज ओल्ड हमारी रेस है, तो इस बेसिस पे एक सेपरेट स्टेट तो होना ही चाहिए। तो ये डिमांड रखा जा रहा है भील कम्युनिटी के द्वारा। गवर्नमेंट का क्या स्टैंड है? देखो, गवर्नमेंट का कहना है कि अगर हम ऐसा कर देते हैं तो ये एक डोमिनो इफेक्ट क्रिएट करेगा, और जिसके चलते होगा क्या कि जो बाकी एरियाज़ हैं, जैसे बोडोलैंड हो गया, ठीक है, ऐसे बहुत सारे एरियाज़ हैं, ये लोग भी कहेंगे कि भाई इनको अगर अलग से स्टेट दे दिया तो हमें भी स्टेट मिलना चाहिए, और ये बात बिल्कुल सही है। अब देखो यहाँ पे ना एक दूसरा एंगल आप देखिए, ये Bhil state की जो डिमांड की जा रही है वो इस समय क्यों अप्रोप्रिएट नहीं है। देखो एक चीज़ आप याद रखना है, एक एक बात सोचें अगर हम यहाँ पे, अगर मान लो कि Bhil state बन जाता है, तो क्या ये जो ट्राइबल कम्युनिटी है, क्या इनका जो सोशल इकोनॉमिक कंडीशन है, क्या ये ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएगा? सबसे बड़ा सवाल तो यही है। क्योंकि देखो पावर में तो वही लोग रहेंगे जो अभी पावर में हैं, जो अभी इन्फ्लुएंशियल लोग हैं भील कम्युनिटी के, पावर में तो वो लोग ही आएंगे। ये लोग तो हमेशा ये बात करेंगे नया स्टेट बने, क्योंकि नया स्टेट अगर बनेगा तो ऐसे जो आज के टाइम में एमपी एमएलए हैं, यही बाद में जाके क्या बनेंगे, चीफ मिनिस्टर बन जाएंगे, मंत्री बन जाएंगे। तो यहाँ पे आदिवासी लोगों को सोचना चाहिए कि जो सिचुएशन आदिवासी लोगों की है जैसी अभी है, तो नया स्टेट अगर बन जाता है उनकी सिचुएशन तो वैसी ही रहेगी, इसकी क्या गारंटी है कि इसमें रिफॉर्म आ जाएगा, बहुत सारे चेंजेस आ जाएंगे। एग्जाम्पल अगर हम देखें, देखो यहाँ पे एक भारतीय ट्राइबल पार्टी है, तो इनके दो एम एल एस अभी देखने को मिलेंगे राजस्थान में। भारत आदिवासी पार्टी है एक, तो भारत आदिवासी पार्टी अगर आप देखोगे तो इनके तीन एम एल ए और एक एम पी है राजस्थान में की अगर हम बात करें, तो ठीक ठाक लेवल का इनका रिप्रेजेंटेशन है पॉलिटिक्स में। तो पहले तो ये लोग एग्जाम्पल सेट करें ना, ये बीटीपी और भारत आदिवासी पार्टी पहले ये एग्जाम्पल सेट कर दे, इनके जो एमपी एमएलएज हैं अपने कॉन्स्टिट्यूंसी में इतना अच्छा काम करके दिखा दें कि वाकई फिर बाद में ये ट्राइबल लोग कहे, ये भील कम्युनिटी के लोग कहे कि जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव थे इन्होंने तो बहुत अच्छा काम किया, तो अगर हमारा अलग का स्टेट होगा तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो जाएगा। पहले ये लोग एग्जाम्पल सेट करें, अगर ऐसा एग्जाम्पल सेट हो जाता है तब तो स्टेट की डिमांड की जाना एक अच्छी सी बात होगी, एक स्वाभाविक सी बात होगी, क्योंकि हिस्टोरिकल बहुत सारा इसमें आप पर्सपेक्टिव देख सकते हो। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं एक बात को आप सेंस कर सकते हो कि अगर यहाँ पे Bhil state की डिमांड रखी जा रही है तो Bhil state जब बन भी जाएगा तो बेनिफिट किसको होगा भाई? ये जो भारतीय ट्राइबल पार्टी है, भारत भारत आदिवासी पार्टी है, इन लोगों का ही बेनिफिट होगा। इनके जो अभी एमएलए हैं यही बाद में जाके एमपी बनेंगे, मंत्री बनेंगे, चीफ मिनिस्टर बनेंगे। तो सबसे पहले इन लोगों को पहले एग्जाम्पल सेट करना चाहिए, उसके बाद यहाँ पे Bhil state की डिमांड करनी चाहिए। अब हम देखते हैं ये मानगढ़ मैसेकर क्या था। तो देखो ऐसे जो टॉपिक आते हैं ना हिस्ट्री के, इसको अप्रोच करने का तरीका क्या है। देखो सबसे पहले तो आपने याद रखना है मानगढ़ मैसेकर जो है ये किससे रिलेटेड है, किस कम्युनिटी से रिलेटेड है। तो ये भील कम्युनिटी से रिलेटेड है। बात कब की है? नवंबर सेवनटीन, नवंबर सेवनटीन की बात है, 1913 की हम बात कर रहे हैं। तो नवंबर 17 1913 की ये बात है। तो ऐसा क्या हुआ इस दिन? तो इस दिन लगभग 1500 भील लोगों की हत्या की गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा। ये पूरा मामला क्या था? तो देखिए पूरे मामलों, मामले को अगर हम समझे, 1910 में भील कम्युनिटी ने 33 डिमांड्स ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने रखे थे, जिसमें से इन्होंने बोला कि एक तो फोर्स लेबर नहीं होना चाहिए, हायर टैक्स नहीं होना चाहिए, और ये जो गोविंद गुरु है, इनके जो फॉलोअर्स हैं, जो भील कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इनके ऊपर ना सिर्फ प्रिंसली स्टेट बल्कि ब्रिटिशर्स यहाँ पे एट्रोसिटीज जो कर रहे हैं, एक इसको कम किया जाना चाहिए। तो ये कुछ ये लोग डिमांड रखते हैं 1910 में। ब्रिटिशर्स ने कुछ एक्सेप्ट नहीं किया इन डिमांड्स को और बोला कि 15 नवंबर 1913 से पहले पहले मानगढ़ का ये जो एरिया है इसको खाली करके जाना पड़ेगा। ऐसा हुआ नहीं, और ऐसा हुआ नहीं इसीलिए ब्रिटिशर्स ने क्या किया, इन प्रोटेस्टर्स पे गोलियां चलानी शुरू कर दी और लगभग इस पूरे इवेंट में 1500 भी लोगों की मौत हो जाती है। अब देखो ये जो इवेंट है ना, इसको हम आदिवासी जलियांवाला बाग मैसेकर भी कहते हैं। ये याद रखना है आपने, ये क्वेश्चन आ सकता है पेपर में कि किस इवेंट को, किस इवेंट को हम आदिवासी जलियांवाला बाग मैसेकर भी कहते हैं। तो ये मानगढ़ मैसेकर है, ठीक है। तो इतनी इन्फॉर्मेशन साथियों कम से कम आपको पता होनी चाहिए। So thank you for watching, keep learning, keep growing. जय हिंद।